अरे भाई रोयल रंबल में भाई कुछ भी चल रहा है ब्रोक लेसनर और बोवी लेशली के मैच में रोमर रेस की एंट्री वापिस हो गई थी एंड गाईस मैं आपको बता दू पोल हेमन और रोमर रेस दुबारा जुड चुके हैं एंड रोक लेसनर के लिए अच्छी नहीं है क्योंकि ब्रोक लेसनर अपनी चैंप्शिप लूज चुक यह विलेशली को और बोवी लेशली जीट चुक्त गर्श आसके हैं जाँ नहीं करता हु कि like फॉड लगार जाते उनको चोड लग जाती है वो बाहर चले जाते हैं उसके बाद रोमरेज एकदम से इंटरफियर होके अटेक कर देते हैं ब्रोक लैस्नों एंड पॉल हेमन की तरफ देखते हैं भाई मज़ा आ गया भाई मज़ा पॉल हेमन को देखा रोमरेज ने उनकी चाल थी यह शुरू से पॉल हेमन ने रोमरेज को दुबारा एक नॉलेज कर लिया है एंड गाईज अब बोवी लैशली को लेके क्या बनेगा डबली डबली चैंप्शिव एकदम से पता नहीं क्या कर दिया डबली डबली वालो ने बट एस गाईज इतना हमें पता लग गया कि आज ब्रोक लैस गया को दिन बिल्कुल नहीं था रोमरेज ने अपने पहले मैच में सेथ रोलिस के साथ डिस्कौलिफिकेशन कर दी और इस मैच में ब्रोक लैसन को हरवा दिया आइज इस रिसलमेना बर होने जा रहा है रोमरेज वसिस ब्रोक लैसनर एंड तब फाइनली शायद ब्रोक ल राउजी का भी रेटारन हो गया है मैं आपको ये भी बता दू उसके दोरान जब वो जीत गई रैसलमेनिया साइन के पिछे पटा के चले उससे थोड़ी सी आग एंड चिंगार या निकलनी शुरू हो गई उसके बाद है मलब रोयल रंबल यही रहा है भाई कुछ भी हो रहा है रोयल रंबल पर एंडगे इस रोंडा राउजी ने फीमेल रोयल रंबल मैज जीत लिया है आकरी दो कंटेंडर थे शालेट फ्लेर एंड रोंडा राउजी एंड रोंडा राउजी ने शालेट फ्लेर को बाहर निकाल के ये मैज जीत लिया वैल ऐसा आप यहां तक का आगे हो क्या कर रहे हो सब्सक्राइब आरदने चैनल को नोडिफिकेशन बेल जिरूर रूं कर देना एंड लाइक तो आम मारी देवते हो मैंने में सोहिल बाई बाई